चलिए आज बनाते हैं इस कुरकुरे क्रिस्पी मज़ेदार से नाश्ते को, जो कि बेसिक सामानों से बनकर के तैयार हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। हेलो दोस्तों, welcome back to Nitu's kitchen. आज मैं आपके लिए सूजी से बनने वाला बहुत ही अच्छा टेस्टी सा कुरकुरा सा क्रिस्पी सा स्नैक्स रेसिपी लेकर के आई हूँ और इस स्नैक्स को आप जो है झटपट से पाँच से सात मिनट के अंदर बना करके तैयार कर सकते हैं, जिसके लिए ज़्यादा आपको इंग्रेडिएंट लाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सूजी की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर ये देखिए मैंने जो है एक कप मैंने सूजी यहाँ पर लिया हुआ है। यहाँ पर आधा कप सूजी जो है महीन वाली है और आधा कप सूजी यहाँ पर मोटी वाली है। तो यहाँ पर जो सूजी है हमें थोड़ी सी बारीक वाली सूजी चाहिए, तो यहाँ पर दो दोनों सूजी है, दोनों ही सूजी को हम मिला करके एक बार इसे मिक्सी जार में चला करके इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो इस रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर न्यू आए हैं तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए फिर दोनों मिक्स सूजी को हम जो है मिक्सी जार में डाल लेते हैं और इसे पल्स मोड पर एक बार अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो नाश्ता बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप चाहे तो नाश्ते को जो है लंच बॉक्स में बच्चों को पैक करके भी दे सकती हैं। झटपट से ये बन जाता है पाँच से सात मिनट के अंदर में। तो देखिए यहाँ पर जो सूजी है, सूजी को हमने ग्राइंड कर लिया है और सूजी यहाँ पे आपको हम चेक करा देते हैं। देखिए हमने इसे थोड़ा सा दरदरा ही जो है पीसा है, बहुत ज़्यादा इसे पाउडर फॉर्म में नहीं पीसा है। अब चलिए यहाँ पर जो सूजी है इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर गैस की फ्लेम में चढ़ा देते हैं कढ़ाई और यहाँ पर कढ़ाई में हमने डाल दिया है डेढ़ कटोरी पानी। जितना हमने सूजी लिया है उसका हम थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी का इस्तेमाल करेंगे, तो डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे जिससे कि जो सूजी है वो अच्छी तरीके से पकेगी। तो यहाँ पर डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और नमक डालने के बाद इसमें डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। यहाँ पर आप जो है रिफाइंड भी इसमें डाल सकती हैं, रिफाइंड ऑयल जो भी आप खाते हो। तो इसको डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और अब गैस की फ्लेम को हम जो है लो पे कर देंगे और धीरे धीरे करके इसमें हम सूजी को ऐड करेंगे। सूजी को एक बार में नहीं डालना है, धीरे धीरे करके ही सूजी को चलाते रहना है और इसे मिक्स करते जाना है, जिससे कि इसमें गुलटियाँ ना पड़े और अच्छी तरीके से सूजी जो है वो मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर यह देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा करके सारी सूजी को डाल दिया है और अब धीरे धीरे करके इसको हम पकाएंगे। तो जैसे जैसे ये पकेगा और ड्राई होगा वैसे वैसे सूजी अच्छे तरीके से देखिए फूलेगी। पानी को अच्छे से सूजी ने एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसे हम धीरे धीरे करके एकदम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी कितनी अच्छी तरीके से पक रही है और सूजी को पकाना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि जो नाश्ता है बहुत ही अच्छा सा हमारा एकदम कुरकुरा क्रिस्पी और सॉफ्ट बनेगा अंदर से। तो यहाँ पर ये देखिए जो है हमने सूजी को पका लिया है और एक थाली ले लिया। थाली में हल्का सा यहाँ पर तेल लगा देंगे जिससे कि जो सूजी है वो चिपके ना। और अब हम जो सूजी का बैटर बनाए हुए हैं इसे हम जो है थाली में निकाल लेंगे और थाली में निकालने के बाद इसे जो है थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो हाथों से थोड़ा सा इसे हम जो है दबाते हुए अच्छे से फैला देंगे ताकि सूजी हल्का सा ठंडा हो जाए। उसके बाद फिर हम इसमें काम करेंगे। तब तक यहाँ पर ये देखिए मैंने जो है आलू भी रख दिया था एक साइड में उबलने के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए आलू भी हमने जो है उबाल लिया है और यहाँ पर मैंने जो है चार आलू उबाले हैं, लगभग जो है आलू 400 ग्राम के जितना आलू है। तो आप यहाँ पर अपनी ज़रूरत के हिसाब से क्वांटिटी को जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो आलू जब तक ठंडा होगा तब तक हम सूजी भी को अच्छे तरीके से देखिए थोड़ा सा हाथों में तेल लगा करके इसे जो है थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाना है, बस जो हल्का सा हाथों में लगा करके बस इसी तरीके से ये देखिए इसको चिकना कर लेना है। तो अब देखिए यहाँ पर जो सूजी है वो अच्छे तरीके से डो के फॉर्म में आ गया है। तो अब इसको रख देते हैं हम थोड़ा साइड में। और यहाँ जो हमने आलू जो है लिया था, आलू को हमने छील करके तैयार कर लिया है। तो आलू काफ़ी गर्म है, तो यहाँ पर ये देखिए मैंने एक जो है फोक ले लिया है। इसी से हम आलू को जो है क्रश करते हुए इसको थोड़ा सा मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे मैशर से भी मैश कर सकते हैं। तो इससे भी बहुत जल्दी से ये मैश हो जाता है। तो ये देखिए हमने जो है सारे आलू को मैश कर लिया है। अब डालेंगे इसके अंदर कुछ इंग्रेडिएंट। यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक चम्मच जीरा का पाउडर। इसके बाद इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच चाट मसाला। और चाट मसाला डालने के बाद इसमें डाल देंगे हम जो है स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक जो है हम समझ के ही डालेंगे क्योंकि सूजी में पहले भी हमने थोड़ा सा पानी में डाला हुआ था, तो बस यहाँ पर थोड़ा ही नमक हमने जो है ऐड किया है। इसके बाद यहाँ पर डाल देंगे आधा छोटा चम्मच लाल वाली तीखी मिर्ची है। यहाँ पर आप बारीक हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, आप चाहे तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। हम बहुत ही सिंपल तरीके से इस नाश्ते को आपके साथ में शेयर कर रहे हैं। नाश्ता बहुत ही सिंपल तरीके से बनता है, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा जो है लगता है। तो यहाँ पर ये देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला दिया है। हल्का फुल्का जो आलू में गुलटियाँ थी उसको भी हाथों से अच्छे से ये देखिए मिक्स करते हुए मिला लिया है। तो चलिए जो हमारा आलू का डो है वो लग के तैयार हो चुका है। अब इसको भी रख देते हैं साइड में। यहाँ पर ये देखिए मैंने एक बाउल ले लिया है और इस बाउल में हमने डाल दिया है दो चम्मच जितना चावल का आटा। चावल के आटा की जगह आप मैदा, कॉर्नफ्लोर और या फिर आप इसमें अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दो चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर भी डाल दिया है। दोनों ही चीज़ों को मैंने बराबर बराबर मात्रा में लिया है और अब इसमें डालेंगे काली वाली मंगरेला, जिसे आप लोग कलौंजी भी कहते हो, और इसके साथ में डाल देंगे इसमें चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पर जो है मैंने एक से डेढ़ चम्मच जितना चिली फ्लेक्स डाला है, जिससे कि जो नाश्ता है थोड़ा सा तीखा, थोड़ा सा चटपटा सा लगे खाने में। थोड़ी सी हल्दी का पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा डाला है हल्का सा इसमें दो चुटकी जो है नमक, जो रेगुलर नमक हम खाते हैं बस वही नमक डाला है। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हम घोल तैयार करेंगे। घोल बहुत पतला नहीं तैयार करना है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा।
तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से रखनी है। तो आप चलिए नाश्ता बना लेते हैं। तो इस नाश्ते को जब आप कभी भी बना करके तैयार करेंगे ना तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इस नाश्ते को सूजी से बनाया है। जो भी खाएगा वो खाता ही जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर ये देखिए सूजी को फिर से एक बार अच्छा सा चिकना कर लिए हैं। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसका दो भाग में अलग अलग ये देखिए निकाल लिए हैं, डिवाइड कर दिए हैं। अब एक पोर्शन को जो लेंगे इसको हम जो है इस तरीके से जैसे रोटी बनाते हैं इसकी हम बड़ी सी जो है टिक्की बना लेंगे और इसके बाद इसको हम बेलेंगे। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा इस तरह से चिकना कर लेंगे ना, जिससे कि जब हम बेलें ना तो ये फटे ना, क्रेक ना हो और अच्छी तरीके से ये बेल करके तैयार हो। तो यहाँ पर फिर से देखिए मैंने हल्का सा देसी घी लगा लिया है। अब इसके बाद इसको हम बेल कर तैयार करेंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, बस इसे बीच में मीडियम मीडियम इसकी थिकनेस को रखना है। तो ये देखिए मैंने इसे बेल करके तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर ये देखिए मैंने इसे चारों तरफ से जो है इसको काट दिया है और काट करके इसे जो है स्क्वायर पे चाकोर में मैंने इसे इसका शेप दे दिया है। और जो हमने आलू का
स्टफिंग को बनाया था इसकी हम यहाँ पर ये देखिए पतली लेयर जो है लगा करके तैयार करेंगे। बहुत ही ज़्यादा मोटा नहीं लगाना है, इसकी एकदम पतली लेयर लगाना है।
और इसको अच्छे से इसकी लेयर लगाते हुए हम इसको जो है फोल्ड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो हमारी आलू की लेयर वो लग के तैयार हो गया है। और आप चाहे तो इसके अंदर ऑनियन भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला है, मुझे सिंपल से ही बनाना था। और ये देखिए यहाँ पर जो है इसे इसको उठाते हुए धीरे धीरे करके इसको हम दबाते हुए इसको अच्छे से ये देखिए फोल्ड कर लेंगे। बहुत ही ईजिली हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी और बहुत अच्छे से आप इसको बना लेंगे। यहाँ पर इसको देखो इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसको हल्के हल्के दबाते हुए इसकी साइज़ को थोड़ा सा और जो है हल्का सा लंबा कर देंगे, जिससे कि जब इसे वो हम काटे तो बिल्कुल ये खुले ना। और ये देखिए इसको हम जो है हल्का हल्का सा ना इसके किनारे को भी काट देंगे, जिससे कि जो नाश्ता है बिल्कुल अच्छे से इसका शेप बने। तो यहाँ पर आप जो है इसको थोड़ा सा बड़ा या फिर थोड़ा सा छोटा आप काट सकते हो, जितनी बड़ी आपको जैसे नाश्ता बनाना हो उस हिसाब से इसका शेप रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से इसको काट लिया है। अब इसको क्या करेंगे, यहाँ पर इसको देखो इस तरीके से घुमाते हुए गोल कर लेंगे और गोल करते हुए इसको हम हाथों से हल्का सा ये देखिए दबा देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ नाश्ते का लुक रहेगा और नाश्ता झटपट से बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए फिर इस नाश्ते को इसी तरीके से सारा ही बना करके हम तैयार कर लेते हैं। देखिए दूसरा भी एक बार हम दिखा देते हैं। इस तरीके से आपको लेना है और अच्छे तरीके से हाथों से दबाते हुए इसके शेप को बढ़िया से ये देखिए ठीक कर लेना है और आपका नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो इसी तरीके से हम सारे ही नाश्ते को बना लिए हैं।
ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्रेंड, लेकिन नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। अब यहाँ पर घोल में हम थोड़ा सा जो है एक बार इसको चला लेंगे और इसमें थोड़ी सी लास्ट में डाल देते हैं हरी धनिया। तो हरी धनिया भी डाल दिया है। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और चलते हैं गैस की तरफ। तो जो हमने नाश्ता बनाया है ये देखिए, इसको हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे और इसे चम्मच की सहायता से ये देखिए इसको जो है पलट देंगे और इसको अच्छी तरीके से घोल में डिप कर लेंगे। एक्स्ट्रा घोल को हम ये देखिए यहाँ पर साइड में ला करके जो है नीचे गिरा देंगे और उसके बाद इसे कढ़ाई में सीधा डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर तेल पहले से ही चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, तो तेल अच्छा गर्म है यहाँ पर देख सकते हैं आप। और बस एक एक करके अपने नाश्ते को हम जो है कढ़ाई में डाल देंगे। तो कढ़ाई में एक बार में जितना नाश्ता आपका आ जाए उस हिसाब से आप डाल दीजिएगा। और बड़ी कढ़ाई है तो आप ज़्यादा ही भी एक बार में बना सकते हो और इस तरीके से छोटी है तो आप यहाँ पर पाँच से छः नाश्ते को डाल सकते हैं। और तेल को हाई फ्लेम में गर्म करने के बाद जो है मीडियम में कर लेना है और धीमी आंच पे ही इसे जो है लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे जो है फ्राई करना है। और जैसे ये देखिए एक साइड से जब ये नीचे से थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा ना, तभी इसकी साइड को हमें चेंज करना है। और इसके पहले आपको इसे नहीं चलाना है, नहीं तो फिर ये टूट भी सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने जो है एक एक करके सारे नाश्ते को पलट दिया है। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी, कितना कुरकुरा सा ये फ्राई हो रहा है और कलर देखिए कितना अच्छा, कितना प्यारा इसका जो है कलर आया है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी था। आप जब इस नाश्ते को बनाएंगे तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे किस चीज़ से बनाया है। तो हमारे यहाँ ऐसा ही हुआ था, सभी लोग पूछ रहे थे इसे किससे बनाया, तो मैंने कहा सूजी से, तो विश्वास ही नहीं हुआ। यहाँ पर अगर आप इस नाश्ते को बना करके तैयार करते हो ना, तो बिल्कुल आपको जो है जो आलू की टिक्की बनाते हो बेसन के घोल में। तो चलिए देखिए नाश्ता हमारा फ्राई हो चुका है, तो इसको हम निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस से हम दूसरे भी बैच का भी नाश्ता बना लेंगे। तो यहाँ पर फिर से देखिए मैंने कढ़ाई में जो है नाश्ते को डाल दिया है। तो इस नाश्ते को आप कब ट्राई कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में। और नए हैं चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली जो वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन पूरा इसका फ़ायदा उठा पाए दोस्तों। और ऐसी बहुत सारी नाश्ते की रेसिपी है जो कि हमारे चैनल पे पहले से विजिट है, आप वहाँ से जा करके तो एक बार इस नाश्ते को बनाना तो बनता है दोस्तों, एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर ये देखिए सारे नाश्ते को हमने बना लिया है और इसे हमने निकाल लिया है प्लेट में। गर्मा गर्म कुरकुरा सा इस नाश्ते को आप मॉर्निंग में, इवनिंग में कभी भी इंजॉय कर सकते हैं, किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं या चाय के साथ इसे परोस सकते हैं। मेहमान आए आप उनके लिए भी बना सकते हैं, ये गेस्ट रेसिपी है और बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चे भी इसे खुशी-खुशी से खा लेंगे। जब बच्चों के लिए बनाइए तो बस थोड़ा सा मिर्ची का आप जो है ख्याल रखिएगा।
और देखिए दोस्तों, आप देख सकते हो कितना प्यारा इसका कलर आया है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बन करके तैयार हुआ था और हमारे यहाँ सबने इसे बहुत एंजॉय किया। तो आप भी ज़रूर जो है ट्राई कीजिएगा। बहुत ही कम सामान से ये नाश्ता बनकर के तैयार हुआ है। इसके लिए आपको ज़्यादा सामान लाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। देखिए कितना मज़ेदार चटपटा सा नाश्ता बनकर के तैयार है। और ऐसी एक नई रेसिपी के साथ में दोस्तों फिर हम जल्दी मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।